किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से किसी भी गिवन hyperbola पर बच्चों हम लोग दो टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हैं, ये आप जानते हैं। जिन पॉइंट्स पर ये टेंजेंट्स बच्चों hyperbola को टच करेंगे उन्हें हम कहते हैं पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट। और ये जो दोनों टेंजेंट्स है बच्चों इनकी इक्वेशंस को यदि कलेक्टिवली फाइंड आउट किया जाए, यानी इन दोनों इक्वेशंस को बच्चों मल्टीप्लाई कर दिया जाए, तो हमें जो मिलता है उसे हम कहते हैं पेयर ऑफ टेंजेंट्स। और हमें पेयर ऑफ टेंजेंट्स के बारे में ही बात करनी है। बच्चों अब एक काम करते हैं, ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स तो आपको ऑलरेडी गिवन है, इन दोनों में से किसी एक टेंजेंट पर कोई पॉइंट क्यू सपोज कर लेते हैं जिसके कोऑर्डिनेट्स मैंने मान लिए बच्चों एक्स टू वाई टू। अब मैं अगर ऐसा कुछ मान लेता हूं तो बच्चों पी क्यू की इक्वेशन क्या होगी, इक्वेशन ऑफ पी क्यू होगी y minus y1 is equals to y2 minus y1 over x2 minus x1 into x minus x1। भाई this is the equation of line joining these two point. दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन की ग्रेडियंट क्या होती है, इक्वेशन क्या होती है आपको पता है। अब एक काम कीजिए बच्चों, इसे थोड़ा सा हम लोग सिंप्लीफाई कर लेते हैं भैया, y two minus y one over x two minus x one into x, और फिर माइनस साइन यहाँ पर आ गया बच्चों y two minus y one over x two minus x one into x one, और जो माइनस वाई वन है इसे जब एल एच एस से आर एच एस पर लेकर जाएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा, सो that बच्चों ये हो गया y two minus y one over x two minus x one into x हुआ साहब। और फिर मैं ये प्लस कर देता हूँ और यहाँ पर क्या बच्चों y two into x one, y two into x one minus x one into y one और प्लस कितना बच्चों, एक मिनट, ये y two into x one करेंगे बच्चों तो ये माइनस का होगा और ये माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा, बिल्कुल ठीक बात है। और फिर यहाँ पर ये क्या हो जाएगा x two into y one minus x one into y one over कितना बच्चों x two minus x one. कुछ कैंसिल हो रहा? बिल्कुल हो रहा साहब, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। और इससे मैं यदि थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिखूं बच्चों तो इस पी क्यू लाइन की इक्वेशन क्या होगी, y two minus y one over x two minus x one into x plus, plus क्या बच्चों, प्लस साथ में यहाँ पर आ जाएगा एक्स टू वाई वन। भाई जो प्लस वाला टर्म था उसे मैं पहले लिख देता हूँ, x two y one minus x one y two over x two minus x one. So this is the equation of line P Q. भाई ये आपके पास में हो गया एक्स टू वाई वन, बिल्कुल ठीक बात है, minus y two x one, बिल्कुल ठीक बात है, upon x two minus x one. So this is the equation of P Q. अब बच्चों यदि मैं इसे y equals to m x plus c से कंपेयर करता हूँ, I find बच्चों m की वैल्यू होगी y two minus y one over x two minus x one, this is the value of m, while value of c is nothing but x two y one minus x one y two over x two minus x one. ये आपके पास में बच्चों m और c की वैल्यू आ गई। अभी तक जितना भी काम किया बिल्कुल जनरलाइज मैनर में मैंने काम किया, मैंने कोई पॉइंट P और Q को ज्वाइन करने वाली लाइन की इक्वेशन को फाइंड आउट किया, फाइनली इक्वेशन ये आ गई। और जिसे मैंने अगर y equals to m x plus c से कंपेयर किया तो उस लाइन का स्लोप और उसकी, अ, जो इंटरसेप्ट ऑन वाई एक्सिस वो आ गई, आ गई। अब आप जानते हैं बच्चों कोई भी line y equals to m x plus c, अ, उस hyperbola पर टेंजेंट तब होती है बच्चों जब सी स्क्वायर की वैल्यू हो a square m square minus b square.
Any line y equals to mx plus c is tangent to this hyperbola, conditionally it is satisfying this condition. अब बच्चों ये तो PQ की इक्वेशन है जिसका m और c ये है। अब आप अगर PQ उस hyperbola पर टेंजेंट हो, यदि PQ उस hyperbola पर टेंजेंट हो तो नेचुरल सी बात है वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगी। भाई ये तो देखिए मैं बार बार बोल रहा हूँ PQ की इक्वेशन है जिसका m और c आ गया। अब अगर ये लाइन उस पर टेंजेंट है then it has to satisfy this condition, यही बात कह रहा हूं मैं आपसे। अब डायग्राम भी यही कह रहा है कि PQ उस पर टेंजेंट है तो वो उसको सेटिस्फाई करेगी। तो साहब आप C की वैल्यू क्या है, C की वैल्यू रख दीजिए यहाँ पर x two y one minus x one y two का स्क्वायर अपॉन में कितना बच्चों x two minus x one का स्क्वायर और is equal to a square. और रही बात m की, तो m की वैल्यू है साहब y two minus y one का square over x two minus x one का स्क्वायर, फिर बच-, बच्चों क्या माइनस बी स्क्वायर। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए और इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। देखिए एलसीएम लेंगे पहले तो x two minus x one का स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे और बाई चांस जो डिनोमिनेटर यहाँ पर आएगा फाइनली एलसीएम लेने के बाद भी वही आएगा। सो दोनों बच्चों कैंसिल हो जाएंगे और मुझे नहीं लगता कि मुझे इसके लिए एक एक्स्ट्रा स्टेप लिखना चाहिए। मेरे ख्याल से आप लोग इसी को देखकर समझ सकते हैं कि मैंने क्या करा। भाई मैंने इसका इसका मल्टीप्लाई कर दिया पहली बात, फिर जो डिनोमिनेटर यहाँ पर है वही यहाँ पर, दोनों कैंसिल हो जाएंगे और बचेगा क्या बचेगा a square into y two square plus y one square minus two times of y one y two, ये आएगा। और फिर बच्चों माइनस बी स्क्वायर और इंटू में क्या, इंटू में बच्चों x two square minus x one square ना plus x one square minus two times of x one x two. So ये आपके पास आएगा। डिनोमिनेटर तो बाई चांस कैंसिल हो चुका है। अब आप चलिए ठीक है, एल एच एस पर जो लिखा है उसे एज इट इज लिख दीजिए बच्चों और ए स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए, a square y two square minus b square x two square, ये आया। ठीक इसी तरह से बच्चों a square y one square minus b square x one square, ये आया। और फिर बच्चों मैंने ए मैंने माइनस टू कॉमन निकाल दिया, जब माइनस टू कॉमन निकाल दूंगा तो a square into y one y two, और ये माइनस माइनस प्लस होगा लेकिन आगे माइनस आ जाने से फिर से ये माइनस का हो गया b square x one x two, ये कुछ आ गया। अब आपके पास में ये जो एक्सप्रेशन आया है बच्चों, इसे मैं किसी तरह से इस गिवन hyperbola की इक्वेशन की फॉर्म में लाने की कोशिश कर रहा हूं। I am trying to bring this expression somewhat into the form of this, and for that purpose I have to do something. What? मैं एक काम करता हूं बच्चों, मैं इसे डिवाइड करता हूं a square b square. I am going to divide by a square b square. यदि मैंने इसे इसे ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर से जब मैं डिवाइड करूंगा बच्चों तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा यहाँ पर x two y one minus x one y two whole upon a b का होल स्क्वायर। एक्चुअली आपने ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड किया है, लेकिन इसे आपने ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड किया, लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी आप स्क्वायर है इसलिए आप इसे ऐसा भी लिख सकते हैं। फिर इसे जब आप ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे बच्चों तो यहाँ बचेगा y two square over b square minus x two square over a square, और लाइक वाइज इसे जब डिवाइड किया तो ये y one square upon b square minus x one square upon a square minus two times of, इसे जब ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे, जब इसे ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे बच्चों तो ये आएगा वाई वन वाई टू और फिर ये बी स्क्वायर, ये x one x two over a square. जब आपने इसे ए स्क्वायर बी स्क्वायर से विभाजित किया तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल बच्चों बचेगा बी स्क्वायर, और बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कैंसिल बच्चों बचेगा ए स्क्वायर। कुछ यही एक्सप्रेशन आएगा। अब क्या करें साहब, अब <coughs> सॉरी, हम एक काम करते हैं बच्चों, ये जो एल एच एस पर जो टर्म लिखा है उसे आर एच एस पर जो टर्म लिखा है <coughs> सॉरी भैया सॉरी भाई सर्दी भैया, माइनस वाले टर्म को आप एल एच एस पर लेकर आ गए जो आर एच एस पर था, और इस वाले टर्म को आप आर एच एस पर लेके चले जाइए बच्चों। इसे मैं यहाँ लेके जाता हूँ, इसे वहाँ लेके जाता हूँ। पहले आप ये जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि अब मैं इसे मिटा दूंगा बच्चों। आपको कोई पॉइंट एक्सटर्नल पॉइंट दे रखा था और आपको hyperbola दे रखा था, और हाँ आपको क्या करना था बच्चों, आपको पेयर ऑफ टेंजेंट की कलेक्टिव इक्वेशन निकालनी थी, मतलब दोनों टेंजेंट्स की इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना था। और एक काम कीजिए बच्चों, इसमें से माइनस साइन को कॉमन निकाल दीजिए। जब मैं इसमें से पहले तो ये जो माइनस वाला टर्म है जब मैं इसे आर एच एस पर लेके जाता हूँ तो मैं क्या पाऊंगा बच्चों, माइनस वाले टर्म को जब मैं आर एच एस पर लेकर जाऊंगा तो वो प्लस हो जाएगा, वो प्लस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर माइनस है, लेकिन मैं साथ में से माइनस साइन भी कॉमन निकाल देता हूँ। मैं लिख देता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा मेरे ख्याल से। X one x two over a square minus y one y two over b square, ये तो आपको मिला एल एच एस। और आर एच एस में जो आपके पास में बचा उसमें से माइनस साइन कॉमन निकाल दीजिए, तो x two square over a square minus y two square over b square, और इसमें से भी माइनस साइन कॉमन निकाला, माइनस साइन कॉमन निकाला तो x one square over a square minus y one square over b square, ये आया। और जो प्लस वाला टर्म था बच्चों उसे जब मैं इधर लेकर आ जाऊंगा तो ये माइनस का हो जाएगा, और क्या हो गया ये x two y one minus x one y two over a b का होल स्क्वायर। आई रिपीट, ये जो था इसमें से माइनस साइन को कॉमन निकाला तो ये माइनस वाला प्लस हो गया और प्लस वाला माइनस, माइनस साइन को कॉमन निकाला, माइनस वाला प्लस और प्लस वाला माइनस, और बाकी क्या हुआ है मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा। और भैया ये माइनस वाले टर्म को मैं एल एच एस पर जाऊंगा तो प्लस हो जाएगा, लेकिन एक्चुअली मैं, मैं इसमें से माइनस साइन कॉमन निकाल दूंगा तो प्लस वाला माइनस और माइनस वाला प्लस, और इस तरीके से ये एक्सप्रेशन आ जाएगा। ये आया बच्चों। अब थोड़ा सा हम लोगों को कुछ मैनिपुलेशन इसमें करना पड़ेगा। मैं एक्चुअली इसे किसी फॉर्म में लाना चाहता हूँ और होप वो फॉर्म आपको पता है किस में लाना चाहता हूँ, तो वो लाने के लिए थोड़ी सी मेहनत करना पड़ेगी। और उसके लिए बच्चों मैं काम करता हूँ one plus x one x two over a square minus y one y two over b square का स्क्वायर मैं ऐड करता हूँ। मैं एल एच एस पर ये चीज़ ऐड करता हूँ और जो एल एच एस पर ऑलरेडी लिखा हुआ था भैया उसमें तो कुछ कर ही नहीं सकता, वो तो लिखना ही पड़ेगा मुझे, मजबूरी है मेरी। ये लीजिए साहब, अरे आपने क्या करा भैया, वन को ऐड कर दिया और आपने इसको भी ऐड कर दिया। अब जो आपने एल एच एस पे किया है वही आप आर एच एस पर करेंगे। अब चलिए वो बड़ा सा एक्सप्रेशन लिख देता हूं ताकि समझने में आसानी रहे, मैं अगली स्टेप में जो करने वाला हूं उसके लिए। भैया ये लीजिए, मैंने कुछ ये लिखा और फिर भाई जो कुछ लिखा था पहले तो मैं अव्वल दर्जे पर तो सब कुछ वैसा का वैसा ही लिख रहा हूँ, वैसा का वैसा ही लिख रहा हूँ। ये लीजिए बच्चों, भाई अभी तो मैं कुछ छेड़खानी नहीं कर रहा, जो है वो है x two y one minus x one y two over क्या बच्चों ए बी का होल स्क्वायर। भाई ये तो सब कुछ पहले से था, मैंने कोई कारस्तानी उसमें नहीं करी है। मैं अब इसमें कारस्तानी ये कर रहा हूँ कि मैं इसमें वन ऐड कर रहा हूँ। वन ऐड करने के साथ साथ बच्चों जो ये एक्सप्रेशन लिखा है मैं इसे भी ऐड करता हूँ और इससे मैं थोड़ा सा ऊपर जाकर लिख देता हूँ भैया ये लीजिए x one x two over a square minus y one y two over b square का स्क्वायर। भैया आपने वन ऐड करना था कर दिया, आपने इसको ऐड करना था वो भी कर दिया। बाकी देखिए आप ये जो एक्सप्रेशन था ये माइनस साइन ऑफ दिस ये तो था ही था, आपने वन दोनों बाजू ऐड किया बच्चों, आपने इसको भी दोनों बाजू ऐड किया, बहुत अच्छी बात है। अब आपने माइनस साइन को कॉमन निकाल दिया इधर से भी और ये बाकी तो जो था वैसा का वैसा ही। अब जो एल एच एस पर जो लिखा है बच्चों, ये जो एक्सप्रेशन आपके पास में लिखा हुआ है इसे आप जरा ध्यान दीजिए तो इसे आप लिख सकते हैं x one x two over a square minus y one y two over b square minus one का होल स्क्वायर। जरा भेजा लगाइए, ये जो एल एच एस पर लिखा है मैं इसे ऐसा लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ, क्योंकि जब आप इसका स्क्वायर एक्सपांड करेंगे, जब आप इसका स्क्वायर एक्सपांड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? इसका स्क्वायर एक्सपांड करने पर आपको ए स्क्वायर, भाई आप इस पूरे को एक मिनट, आप इस पूरे को ऐसा लिख सकते हैं, ये देखिए जो एल एच एस पर जो लिखा हुआ है बच्चों मैं उसे ऐसा लिख सकता हूँ। क्यों? क्योंकि जब मैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर करता हूँ तो आता है a square plus b square minus two times of a b, वही आ रहा है a square plus b square minus two times of a b. बोलिए आ रहा है? यस आ रहा है भाई। तो एल एच एस पर जो लिखा हुआ है उसे ऐसा लिखा जा सकता है और आर एच एस पर जो आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है बच्चों उसे जरा ध्यान दीजिए तो उसे मैं क्या लिख सकता हूं, उसे मैं लिख सकता हूं x two square over a square minus y two square over b square minus one. और ये लीजिए साहब मैं यहाँ पर कुछ ऐसा इनटू में आ, लिख सकता हूँ x one square over a square minus y one square over b square minus one. ये भाई देखिए जो एल एच एस पर लिखा है that could be written like this, R H S पर जो लिखा है that could be written like this. क्यों? क्योंकि आप फिर मैं बोल रहा हूं A square plus B square minus two times of A B, और जब आप इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, ऑफकोर्स यहाँ पे कुछ नहीं लिखा, मतलब मल्टीप्लीकेशन लिखा लिखा है। अब आप जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इंटू ये, आप जब इसका इंटू इसका मल्टीप्लाई करेंगे, और पहले तो आप इसका ये जो देखिएगा ये जो ब्रैकेट है इसका वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो वो ये रहे, भाई माइनस आना चाहिए, देखिए माइनस आ रहा है। फिर इसका इस वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो वो ये आएगा। एक मिनट, इसका स्क्वायर नहीं था, मैंने अननेसेसरी यहाँ पे स्क्वायर लिख दिया है। यस, आप लोगों ने देखा भी होगा स्क्वायर कहाँ से आया। मैं भटक जाता हूँ, आप मत भटका करो भैया। इसका जब वन में मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा, इसका जब वन में मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा, और बाकी जब आप इसका इसमें मल्टीप्लाई करके देखोगे, जब इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करोगे तो आपको यही मिलेगा बच्चों। आराम से आप चेक कर लीजिए, बिल्कुल डिट्टो यही मिलने वाला है आपको, आपको यही मिलने वाला है। क्यों मिलेगा? क्योंकि जब आप x two square upon A square into x one square upon A square करेंगे तो वो इसके स्क्वायर से आ जाएगा। ऐसे जब आप इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो y one square y two square upon A B square का स्क्वायर वो यहाँ पर आ जाएगा, माइनस टू टाइम्स ऑफ जो है बच्चों वो भी आएगा। बाकायदा यू कैन वेरीफाई। और माइनस वन का माइनस वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो वन। आर एच एस पर जो एक्सप्रेशन लिखा है बच्चों वो समवाट यही है, आप आराम से इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, डिट्टो वही मिलता है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। आर एच एस पर जो है भैया ये इंटू ये करेंगे तो ये मिल गया, ये इंटू ये करेंगे तो ये तो आसान था बच्चों, माइनस वन इंटू वन करेंगे तो वो ये। अब x two square upon A square into x one square upon A square वो इसके स्क्वायर करने से आ जाएगा। आप जब इसका स्क्वायर करेंगे तो वाई टू स्क्वायर अपॉन इन दोनों का मल्टीप्लाई करने का वाला टर्म भी यहाँ पर आ जाएगा। फिर x two into y one square, x two square into x two square into y one square upon A square B square वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। और फिर ऐसे ही y two square upon B square into x one square upon A square वो यहाँ से मिल जाएगा। और बाकी यहाँ पर जो टर्म आएगा बच्चों वो माइनस माइनस प्लस का आएगा, और यहाँ पर बच्चों वो माइनस का आएगा, वो आपस में कैंसिल हो जाएंगे। आराम से आप चेक कर सकते हैं। जब आप इसका ट्वाइस ऑफ ए बी करेंगे, उसका ट्वाइस ऑफ ए बी करेंगे, तो ये माइनस माइनस प्लस होगा और उधर माइनस होगा, तो वो दोनों कैंसिल हो जाएंगे। फाइनली बच्चों यही आएगा। सो ये आपके पास में आया बच्चों, और इस एक्सप्रेशन को देखकर मैं कह सकता हूं कि locus of H K, locus of, sorry H K बोल रहा हूं, locus of Q x two y two, जिसे मैंने x two y two suppose किया है, जिसे मैंने x two y two suppose किया बच्चों, उसका लोकस क्या हुआ? उसका लोकस होगा x one x over A square minus y one y over B square minus one और इस पूरे का स्क्वायर। बच्चों मैं किसका लोकस निकालना चाह रहा हूँ? एक्स टू वाई टू का। जनरली हमको जिसका लोकस निकालना होता है उसे हम एच के मान लेते हैं, अल्फा बीटा मान लेते हैं, एक्स वन वाई वन मान लेते हैं, पर बाई चांस यहाँ तो पॉइंट ही आपको गिवन है फिक्स्ड कि एक्स वन वाई वन, तो वो तो सपोज कर नहीं सकते थे। सो ये आपने कर लिया। और राइट हैंड साइड पर बच्चों आप देखें तो राइट हैंड साइड पर क्या होगा, एच इसका locus x square over A square minus y square over B square minus one into क्या बच्चों, into x one square over A square minus y one square over b square minus one. So ये आपके पास में बच्चों लोकस आ गया, ये आपके पास में बच्चों उस point x two y two का लोकस आ गया और एक्स टू वाई टू का लोकस आ गया। आप इसको आप देखिए तो ये जो आपके पास में लिखा हुआ है बच्चों ये और कुछ नहीं, ये टी लिखा हुआ है। भाई अगर दिया आपने एक्स स्क्वायर को एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर को वाई वाई वन से रिप्लेस कर दिया तो जो मिलेगा बच्चों उसे बोलेंगे टी। और ये जो आपके पास में बच्चों ये है एस, और ये जो आपके पास में बच्चों वो है एस वन। भाई ये जो आपके पास में लिखा हुआ है इसे टी बोलते हो आप लोग, जब एक्स स्क्वायर को एक्स एक्स वन से वाई स्क्वायर को वाई वाई वन से रिप्लेस कर दो तो, और ये तो एज इट इज और ये। So this is the pair of tangent. ये आप पहले भी देख चुके हैं, मैंने कहा था कि एक्चुअली मैं इस एक्सप्रेशन को उस फॉर्म में लाने की कोशिश कर रहा हूँ जो फॉर्म मुझे पता है। पेयर ऑफ टेंजेंट आपने पैराबोला में भी निकाली है, सर्कल में भी निकाली है, एलिप्स में भी निकाली है, hyperbola में भी फाइंड आउट कर ली। वीडियो को पॉज करके जरूर जो भी कुछ लिखा है बच्चों ये लीजिए, मैं इधर आ गया, उधर का कॉपी कर लीजिएगा, इधर वाला भी नोट डाउन कर लीजिएगा। तो ये पेयर ऑफ टेंजेंट की इक्वेशन को फाइंड आउट करने का तरीका है बच्चों, एक तरीका है। दूसरा तरीका और हमारे पास में है, मैं उसे बताता हूँ और उसके लिए मैं इसे मिटा दूंगा। बच्चों हम लोग एक काम करते हैं, हम यहाँ पर आ, कौन सी अप्रोच देखें, वही अप्रोच जो हम पहले देख चुके हैं। भाई हमने आ, हमें कोई पॉइंट ये hyperbola गिवन है और हमें बच्चों कोई पॉइंट पी गिवन है जिसके कोऑर्डिनेट्स आपको x one y one obviously दिए हुए हैं। अब आपने क्या करा बच्चों, इस पी से कोई कॉर्ड ड्रॉ करी, आपने इस पी से कोई कॉर्ड ड्रॉ करी और वो कॉर्ड पर कोई पॉइंट क्यू सपोज कर लिया, वही एक्स टू वाई टू मानकर इस कॉर्ड पर आपने कोई point x two y two suppose कर लिया, कर लिया साहब। मैंने पी से कोई टेंजेंट ड्रॉ ना करते हुए मैंने कोई कॉर्ड ड्रॉ करी और उस पर मैंने कॉर्ड पर कोई पॉइंट सपोज कर लिया क्यू कर लिया बच्चों। और मैंने अब ये कॉर्ड ने hyperbola को जहां पे कट किया, ऑब्वियसली ये कॉर्ड hyperbola को दो पॉइंट्स पे कट करेगी, उनमें से किसी एक पॉइंट को मैंने आर मान लिया और आर मैंने कुछ ऐसा लिया कि आर डिवाइड्स, मैंने इस कॉर्ड पर एक पॉइंट क्यू सपोज कर लिया और इस कॉर्ड ने hyperbola को जहां पे कट किया उसे मैंने आर नाम दे दिया और आर के बारे में मैंने कुछ ऐसा सपोज कर लिया कि R divides P Q in ratio, R divides P Q in ratio lambda is to one. मैंने मान लिया कि आर जो है बच्चों वो पी क्यू को लेमडा इज टू वन के रेशो में डिवाइड कर रही है, मतलब अगर ये डिस्टेंस लेमडा है तो ये डिस्टेंस वन है। मैंने मान लिया कि आर जो है बच्चों इसको लेमडा इज टू वन के रेशो में डिवाइड कर रही है तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, lambda into x two plus one into x one over lambda plus one, और इसी तरह से lambda into y two plus one into y one over lambda plus one. So these are the coordinates of R. ये किसके निर्देशांक आए आपके पास में, आर के निर्देशांक आए भैया, कोऑर्डिनेट्स ऑफ आर।
Now since R lies on hyperbola, बच्चों चूंकि आर जो है उस पर लाई कर रहा है, so obviously it is, it will satisfy the equation. So x two, uh, x का स्क्वायर, एक्स की जगह पर एक्स का यूनिट रख दीजिए, लेमडा इंटू एक्स टू का plus x one over lambda plus one का square over a square minus lambda into y two plus one into y one over lambda plus one का whole square upon b square is equal to this. अब आप इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कीजिए भाई, चूंकि आर hyperbola पर लाई कर रहा है इसलिए hyperbola की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। लेमडा प्लस वन का स्क्वायर दोनों बाजू आएगा बच्चों, यहाँ पर बी स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर दीजिए, बी स्क्वायर का मल्टीप्लाई करेंगे सो ये आपके पास में lambda square x two square plus x one square plus two times of lambda into x one x two, यही कुछ आएगा। बी स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, यही कुछ आएगा। और फिर बच्चों ए स्क्वायर का मल्टीप्लाई करा, ये हो जाएगा lambda square y two square plus y one square plus two times of lambda y two into y one. और आर एच एस पर देखा जाए तो वो है, आर एच एस पर क्या मिल रहा है आपको बच्चों, आर एच एस पर मिल रहा है a square b square into lambda plus one का होल स्क्वायर, जो कि होगा lambda square plus one plus two lambda. ये होगा भैया कुछ ऐसा। चलिए साहब, अब आप देखें, मेरे ख्याल से तो मैंने सब कुछ सही किया भैया, क्योंकि मैं बड़ा घबरा जाता हूँ कई बार, क्योंकि मैं एक छोटी सी गलती कर देता हूँ, छोटी सी गलती करने के चक्कर में ही तो साहब सारा काम खराब हो जाता है। उसके बाद में तो फिर आप ढूंढते रहो वो गलती कहाँ की थी, कब की थी, क्यों की थी। तो आपने बी स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोला, a square plus b square plus twice a b, a square plus b square plus twice a b पर देर आफ्टर आपको पता है। Now you determine, uh, do one thing बच्चों, अब आप लेमडा स्क्वायर लिखिए, तो लेमडा स्क्वायर का कोफिशिएंट आपको क्या मिल रहा है? लेमडा स्क्वायर का कोफिशिएंट यदि आप देखें तो बच्चों आपको मिल रहा है b square x two square plus a square y two square. भाई लेमडा स्क्वायर का कोफिशिएंट देखें तो b square x two square plus नहीं आएगा, माइनस आएगा, क्योंकि यहाँ पर बीच में माइनस था। A square into y two square, बिल्कुल ठीक बात है। और फिर माइनस का ए स्क्वायर बी स्क्वायर भी आएगा, minus a square b square, minus b square a square आ गया भैया, आ गया। फिर आप, आप लेमडा वाले टर्म्स को देखें तो टू लेमडा, टू लेमडा आपको मिल रहा है, और टू लेमडा आपने देखा तो क्या आ गया बच्चों, अब b square into x one x two minus, minus a square into y one y two ये आया और साथ में और भी कुछ आएगा, टू लेमडा कॉमन निकाल देने के बाद में बच्चों बचेगा minus a square b square. और फिर कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म के बारे में बात की जाए बच्चों तो वो है b square x one square minus a square y one square, और फिर वही घिसी पिटी सी बात minus a square b square. Now as you can see this is nothing but a quadratic equation in lambda. ये लेमडा में एक वर्गात्मक समीकरण बनकर आई है। Naturally it will be giving us two values of lambda. ये लेमडा में क्वाड्रेटिक इक्वेशन आई है बच्चों, मुझे लेमडा की दो वैल्यूज मिलेंगी। और क्यों मिलेंगी? क्योंकि बच्चों ये कॉर्ड इस hyperbola को केवल एक ही पॉइंट पे कट नहीं करेगी बच्चों, ये कॉर्ड इस hyperbola को दो पॉइंट्स पे कट करेगी। So obviously there are two points, obviously there are two points, एक है आर और एक है आर डैश। तो लेमडा की एक वैल्यू आएगी आर के लिए और लेमडा की दूसरी वैल्यू आएगी बच्चों आर डैश के लिए। सो लेमडा की दो वैल्यूज आएंगी। भाई आपने किसी पॉइंट से hyperbola पे कॉर्ड ड्रॉ कर दी, जीवा जिसे हिंदी में कहा जाता है, आपने वो कॉर्ड ड्रॉ करी और कॉर्ड ने hyperbola को दो पॉइंट्स पे कट किया। मैंने उनमें से किसी एक पॉइंट को आर मान लिया, जिसने हमने मान लिया कि लेमडा इस टू वन के रेशो में वो चूंकि hyperbola पर लाई कर रहा था, सेटिस्फाई करा दिया। लेमडा की दो वैल्यू आई। पर कायदे वाली बात यह कि आपने तो कॉर्ड ड्रॉ नहीं करी, आपने तो टेंजेंट ड्रॉ करी। भाई पेयर ऑफ टेंजेंट खींच रहे हैं, मतलब आप पॉइंट पी से आप उस पर कॉर्ड नहीं, आप उस पर टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हो। तो अगर टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हो तो मतलब ये है कि यहाँ पर मुझे दो पॉइंट्स नहीं, मुझे एक ही पॉइंट मिलेगा। I am not drawing two, uh, a chord, I am actually drawing only one tangent. मैं केवल उस पॉइंट से एक टेंजेंट ड्रॉ कर रहा हूँ। So I must have only one value of lambda, not two values of lambda. Rather because of this quadratic nature I will be having two values of lambda, but as I told it is a tangent, so I will be having only one value of lambda. तीन चार बार बोल दिया, अब तो बोर हो गए होगे सुन सुनकर बच्चों। और अगर लेमडा की एक ही वैल्यू आ रही है, मतलब इस इक्वेशन का जो डिस्क्रिमिनेंट है जो कि होता है बी स्क्वायर, और बी का काम यहाँ पर कौन कर रहा है भैया, बहुत बड़ा सा term a square y one y two minus a square b square. B का काम ये कर रहा है और पूरा इसका स्क्वायर कर देंगे, minus four times of a c. और ए सी का काम कौन कर रहा है बच्चों, b square x two square minus a square y two square minus a square b square, four a c b square x one square minus a square y one square minus a square b square. This is the discriminant of this quadratic equation. As I told, as I told, this is not actually a chord. मैंने कॉर्ड ड्रॉ नहीं करी बच्चों, मैंने तो एक टेंजेंट ड्रॉ करी है। तो फिर इसका जो डिस्क्रिमिनेंट है बच्चों वो जीरो हो जाएगा और डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर देंगे। फिर टू का स्क्वायर फोर, टू का स्क्वायर फोर कॉमन निकाल के कैंसिल हो जाएगा। और ये जो आपके पास में लिखा है साहब ये पूरा सा, और माइनस वाले टर्म आर एच एस पे जाएंगे तो बच्चों वो प्लस हो जाएंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई, ये पिक्चर आ जाएगी। नाउ अगेन वही घिसा पिटा चुच्चा लुच्चा किस्म का काम करना है कि आपको इस पूरी इक्वेशन को बच्चों इस पूरी इक्वेशन को आपको ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड करना है, जो अभी आपने थोड़ी देर पहले भी किया था। ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे बच्चों तो ये आपके पास में आ जाएगा x one x two b square से डिवाइड कर देंगे और ए स्क्वायर से, तो भाई आपने काहे से डिवाइड किया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड किया, तो यहाँ पर अपॉन में क्या बचेगा, अपॉन में बचेगा ए स्क्वायर बचेगा, एक मिनट, और यहाँ से ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया तो नहीं, ए स्क्वायर बी स्क्वायर से मत कीजिए, a to the power four b to the power four से डिवाइड कीजिए, a to the power four b to the power four से डिवाइड कीजिए तो वो, अ, यहाँ पर चूंकि स्क्वायर है इसलिए ये बचेगा, और यहाँ पर क्या बचेगा बच्चों, y one y two over b square, और यहाँ पर वन और इस पूरे का स्क्वायर, और यहाँ पर ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर दीजिए, उधर भी ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर दीजिए, तो x two square over a square minus y two square over b square minus one into में कितना बच्चों, x one square over a square minus y one square over b square minus one. You have divided this whole equation by a square b square, correct? ये आपने पूरी इक्वेशन को बच्चों ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड किया। जब इस पूरी इक्वेशन को आपने ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, पूरी इक्वेशन को आपने जब ए स्क्वायर बी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया तो बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। मैं फिर बोल रहा हूँ, sorry sorry sorry, a to the power four b to the power four, और लेकिन वो जब ब्रैकेट के अंदर जाएगा तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी वहां पर स्क्वायर था। तो ये पिक्चर बनेगी, बी स्क्वायर से b square cancel, a square बचा, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, बी स्क्वायर बचा, और यहाँ पर तो दोनों कैंसिल होकर वन बचा। लाइकवाइज अब जैसे मैंने a to the power four b to the power four से डिवाइड किया तो उसमें से ए स्क्वायर बी स्क्वायर से यहाँ डिवाइड कर दिया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर से यहाँ डिवाइड कर दिया, ये आ जाएगा बच्चों। अब फिर वही घिसी पिटी सी बात, locus of x two y two, यदि मैं एक्स टू वाई टू का लोकस निकालता हूँ, एक्स टू वाई टू का लोकस निकालता हूँ बच्चों, तो एक्स टू वाई टू का लोकस क्या होगा, x one x over a square minus y one y over b square minus one का स्क्वायर, और यहाँ पर बच्चों x square over a square minus y square over b square minus one, और यहाँ पर बच्चों x one square over a square minus y one square over b square minus one. बड़ा आसान तरीका है मेरे ख्याल से ये। और ये जो मिलता है बच्चों इसे आप कहते हो टी, और इसे कहते हो एस, और इसे कहते हो S one. So pair of tangent की equation S S one equals to T square. मेरे ख्याल से आपका भी ख्याल ये होगा कि ये मेथड पिछली मेथड से ना केवल छोटी है जबकि और साथ साथ छोटी है, इसीलिए शायद हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा आसान भी है।